Hello and welcome guys, आप सभी का एक बार फिर से Expert Nursing Classes में स्वागत करते हैं। दोस्तों, Patna AIIMS की जो 200 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली हुई है, परमानेंट भर्ती निकली हुई है, उसका Official Syllabus रिलीज हो चुका है। उस सिलेबस के अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं और उन क्वेश्चंस के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा Official Syllabus के साथ में। तो क्या रहेगा इसका Official Syllabus, इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं दोस्तों। और दोस्तों, हम इस सिलेबस के अनुसार आपके लिए माइंड ब्लोइंग टेस्ट सीरीज हम आपके लिए लेके आए हैं दोस्तों। Patna AIIMS के लिए माइंड ब्लोइंग टेस्ट सीरीज रहने वाली है आपके लिए। इस सिलेबस के आधार पे ही हमने ये टेस्ट सीरीज आप लोग के लिए तैयार की है। तो जिन भी कैंडिडेट्स को mind blowing test series purchase करनी हो, आप हमारे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है nine zero two four three zero double seven three eight. दोस्तों, रीज़नेबल प्राइस में आपको ये टेस्ट सीरीज मिलने वाली है। तो जिन भी कैंडिडेट्स को परचेज करनी हो वो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप या फिर कॉल पे बात कर सकते हैं। और दोस्तों, पेमेंट आपको फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम से आप कर पाएंगे। तो कोई डाउट है तो आप इसी नंबर पे कांटेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए हम बात करते हैं आखिर क्या इस सिलेबस के अंदर दिया गया है Patna AIIMS के। तो उससे पहले अपन बात करते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, इसका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों, Patna AIIMS के अंदर आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, साथ में जो है इसके अंदर स्किल टेस्ट भी यहाँ पे रहने वाला है। और क्वालिफाइंग जो मार्क्स चाहिए दोस्तों वो कितने चाहिए, candidate we will have to score 50% marks in the skill test to qualify. यानी स्किल टेस्ट के अंदर क्वालिफाई होने के लिए 50% मार्क्स कम से कम उसको चाहिए। और स्किल टेस्ट के लिए जिन कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा वन एस टू थ्री के रेशियो में कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया जाएगा। तो दोस्तों, जो इसका सिलेबस है उसको आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे सिलेबस के अंदर दोस्तों एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी से 20 क्वेश्चन यहाँ पे आने वाले हैं। यानी आपकी एनाटॉमी और फिजियोलॉजी कितने क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, 20 क्वेश्चन आपके यहाँ पे एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के रहने वाले हैं। 10 क्वेश्चन यहाँ पे माइक्रोबायोलॉजी के रहने वाले हैं। सोशियोलॉजी के भी 10 क्वेश्चन आपके यहाँ पे रहेंगे। नर्सिंग फाउंडेशन के यहाँ पे 40 क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग फर्स्ट के 10 क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे।
और दोस्तों मैं आपको इसमें भी ये बताऊंगा कि एनाटॉमी फिजियोलॉजी के अंदर कौन-कौन से मेन टॉपिक्स रहेंगे, वो भी अपन इसी वीडियो के अंदर बात कर लेंगे। न्यूट्रिशन के अंदर दोस्तों 10 क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे। मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग के अंदर 40 क्वेश्चंस, साइकेट्रिक नर्सिंग के 10 questions, midwifery and gynaecological nursing के 40 क्वेश्चंस और पीडियाट्रिक नर्सिंग के 10 क्वेश्चंस। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने देखा कि आपका जो सिलेबस है वो मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से सिलेबस से कितने कितने सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चंस यहाँ पे आने वाले हैं। और दोस्तों टोटल 200 नंबर का ये पेपर आपका होने वाला है। कितने नंबर का होने वाला है दोस्तों? टोटल 200 नंबर का ये आपका पेपर होगा Patna AIIMS का। तो जिन्होंने भी Patna AIIMS का एग्ज़ाम फॉर्म फिल किया है तो वो लोग टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं। बिल्कुल रीजनेबल प्राइस के अंदर आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी इस सिलेबस के अनुसार। अब एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स मेन रहने वाले हैं, तो सबसे पहले अपना बोन वाला topic, joint, blood, heart, normal respiration यानी आपका कार्डियो सिस्टम आ गया, यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम आ गया, मेटाबॉलिज्म यानी आपका डाइजेस्ट सिस्टम भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, regulation of body temperature, fluid and electrolyte balance, C N S central nervous system, इसकी स्ट्रक्चर एंड फंक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पुटअप होंगे, autonomic nervous system, structure and function of pituitary, pancreasing, pancreas, thyroid, parathyroid gland, इनसे मतलब आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे एनाटॉमी के अंदर। Physiology of vision, hearing and equilibrium, process of reproduction, menstrual cycle and menopause से यहाँ पे आपके क्वेश्चन आएंगे एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी सब्जेक्ट से। अब अपन बात करते हैं माइक्रोबायोलॉजी से। तो माइक्रोबायोलॉजी से जो क्वेश्चन आपके रहेंगे 10 क्वेश्चंस, उन 10 क्वेश्चन में पैथोजेनिक और नॉन पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म से related, portal of entries and exit of microbes, transmissions of infection, collection of specimen, types of immunity, hypersensitivity and auto immunity, sterilization से क्वेश्चन आएगा आपका, डिसइंफेक्शन और बायोसेफ्टी एंड वेस्ट मैनेजमेंट से यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे। टोटल 10 क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट सोशियोलॉजी, तो सोशियोलॉजी से दोस्तों यहाँ पे सोशल प्रॉब्लम, जिसके अंदर unmarried mothers, dowry, prostitution, drug addiction, alcoholism, delinquency, handicap, child abuse and women abuse, यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे सोशियोलॉजी से। नर्सिंग फाउंडेशन के अंदर जो पूछे जाएंगे दोस्तों वो आपके यहाँ पे रहने वाले हैं basic needs and care in special condition and कौन कौन सी स्पेशल कंडीशन के अंदर आप क्या बेसिक नीड्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टर्मिनल इल जो पेशेंट होता है, यानी जो पेशेंट डेथ की कंडीशन में होता है, जो अंतिम स्टेज के अंदर रहता है, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसकी केयर से रिलेटेड। फिजिकली हैंडीकैप्ड की केयर के केयर से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। डाइंग पेशेंट के साइन एंड सिम्टम क्या क्या रहते हैं वो सब आपसे पूछा जाएगा।
ड्रग एंड एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, जिसके अंदर आपके राइट्स भी आएंगे। और फर्स्ट एड से रिलेटेड क्वेश्चन, जैसे कि फायर होती है उसमें फर्स्ट एड आप क्या करेंगे, बर्न होता है, फ्रैक्चर होता है, accident, poisoning, drowning, haemorrhage, insect bites, foreign bodies, इन सबसे रिलेटेड आपके क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। कम्युनिटी के अंदर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं dimension of health, health determinants, तो ये सारे टॉपिक्स कम्युनिटी के रहेंगे। और अपन चलते हैं न्यूट्रिशन के अंदर, तो न्यूट्रिशन के अंदर आपके जो है नॉर्मल फूड रिक्वायरमेंट कितनी कितनी होती है, ये सब सारे टॉपिक्स यहाँ से आपके न्यूट्रिशन के कवर होने वाले हैं। मेडिकल एंड सर्जिकल नर्सिंग के दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं graft versus host disease, fluid and electrolyte से related, therapeutic approach to pain, anaesthesia, post operative complication, management of patient, respiratory intensive care, management of endocrinal disorder, renal failure, dialysis, ये सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे पूछे जाएंगे। बर्न से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, आईसीयू वगैरह, इन सब क्वेश्चन आपके यहाँ पे आएंगे। Management of patient with cardiovascular surgery से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से related, management of various infection disease, यहाँ से आपके यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साइकेट्रिक नर्सिंग से भी यहाँ पे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो साइकेट्रिक नर्सिंग से दोस्तों यहाँ पे साइकेट्रिक की डेफिनेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि ये, ये डेफिनेशन किसने दी है वगैरह वगैरह। Prevention of mental health, preventive psychiatry से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिजोफ्रेनिया से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मूड डिसऑर्डर, कौन सी मैनिक पेशेंट के अंदर कौन सी ड्रग्स देते हैं, एंजाइटी के अंदर क्या देते हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे साइकेट्रिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मिडवाइफरी एंड गायनिकोलॉजिकल नर्सिंग की अपन बात करें तो यहाँ पे आपका एम्ब्रियोलॉजी एंड फीटल डेवलपमेंट यानी इसके स्टेजेस पूछी जा सकती है कि आपका जीरो से एट वीक का उसको क्या कहेंगे। इसी प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। और high risk pregnancy, prenatal care, यहाँ पे management of women in labour and labour management, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। प्रेगनेंसी, हाई रिस्क प्रेगनेंसी से related, high risk labour, fertility, infertility, ये सारे टॉपिक्स आपके ये गायनी एंड ऑब्स से रहने वाले हैं। पीडियाट्रिक नर्सिंग की अपन बात करें दोस्तों तो पीडियाट्रिक नर्सिंग के अंदर न्यूबॉर्न के जो डेवलपमेंट होता है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ में प्रिवेंटिव पीडियाट्रिक के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, ये सारे मतलब जो इसके अंदर रखे गए हैं सब्जेक्ट आपके, उन सब्जेक्ट के अनुसार ही आपके लिए टेस्ट सीरीज तैयार की गई है। तो जिन भी कैंडिडेट्स को टेस्ट सीरीज लेनी हो आप हमारे नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। नंबर है nine zero two four three zero double seven three eight. मात्र रीजनेबल प्राइस के अंदर आपको ये टेस्ट सीरीज मिलने वाली है। तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप या फिर कॉल करके पूछ सकते हैं। आपकी जो एग्ज़ाम होने वाली है नौ जनवरी दो हज़ार बाईस को आपकी एग्ज़ाम होगी। नौ जनवरी दो हज़ार बाईस को आपकी एग्ज़ाम होगी। तो जिन भी कैंडिडेट्स को टेस्ट सीरीज परचेज करनी हो आप हमारे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल माइंड ब्लोइंग टेस्ट सीरीज आपकी यहाँ पे रहेगी, जो इस Patna AIIMS का जो सिलेबस दिया गया है इस सिलेबस के अनुसार आपकी रहने वाली है।
टोटल यहाँ पे 10 टेस्ट सीरीज होगी दोस्तों। कितनी टेस्ट सीरीज रखी गई है? टोटल 10 टेस्ट सीरीज होगी। एक टेस्ट सीरीज के अंदर 200 क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए हैं। एक टेस्ट सीरीज के अंदर 200 क्वेश्चंस रखे गए हैं दोस्तों। टोटल 10 टेस्ट सीरीज के अंदर आपका 200 इंटू दस बराबर 2000 क्वेश्चंस यहाँ पे आपके आपको मिलने वाले हैं इस टेस्ट सीरीज़ के अंदर। तो जो भी कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड हो आप हमारे नंबर पे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के निशान कॉल पर ज़रूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। धन्यवाद।